जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। हमारे भारत में भारत को क्रिटिसाइज़ करने वाले काफ़ी लोग बैठे हुए हैं, सभी का अपना अपना प्रोपेगेंडा है, अपना अपना एजेंडा है। ऐसे में भारत जब रशिया के बाद में यूक्रेन का दौरा करता है तब इन सब लोगों को समझ में नहीं आ रहा इस समय कि आखिर अब हम बोलें तो बोलें क्या। अब से कुछ समय पहले ही जो लोग ये बोल रहे थे वॉर रुकवा दी पापा ने, तो आखिर पापा कर क्या रहे हैं? तो भाई पापा असल में ये कर रहे हैं कि वो रशिया के बाद में यूक्रेन भी जा रहे हैं और यूक्रेन भी, मतलब यूक्रेन का जो प्रेसिडेंट है वो भी उनसे यही बोल रहा है कि आप कृपया करके मदद करें हमको रशिया को इकोनॉमिकली वीक करने में। अब अगर पुराना जेलेंस्की जो कि यूक्रेन का प्रेसिडेंट है वो प्रधानमंत्री मोदी से इस प्रकार की बात कर रहा है तो जाहिर सी बात है उसको पता होगा कि भारत की ताकत क्या है। लेकिन भारत में बैठे हुए बुद्धिजीवियों को इस समय ये सब चीज़ें दिखाई नहीं देंगी क्योंकि ये उनके प्रोपेगेंडा में फिट नहीं बैठती हैं। लेकिन हमें जो कि वाकई में भारत को आगे बढ़ते हुए देखना चाहते हैं, हम अगर भारत की ताकत का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो इस समय पर जो वैश्विक पटल के ऊपर जियोपॉलिटिक्स में सबसे बड़ा इवेंट चल रहा है उसकी तरफ हमको ज़रूर अपनी नज़रों को टिकाना चाहिए। दरअसल ये पूरी कहानी तीन महीनों की है, जून, जुलाई और अगस्त की। आपको चौदह जून की तारीख याद होगी, इटली में जी सेवन समिट में भारत को सदस्य ना होने के बावजूद भी न्योता दिया गया था एक स्पेशल गेस्ट के तौर पर। आ, वहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी की मुलाकात जेलेंस्की से होती। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं अगले महीने की तरफ और तारीख आती है आठ जुलाई की। इंडिया रशिया की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट समिट होती है। इस समिट में भारत में आ, के प्रधानमंत्री मोदी जी की मुलाकात रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से होती है। पुतिन उनको अपने घर में बुलाते हैं, उनका स्वागत करते हैं। इन दोनों की ही गले मिलने वाली तस्वीरें निकलकर सामने आती हैं। लेकिन उसी समय पर रशिया यूक्रेन के ऊपर हमला करता है, जिसमें कि एक चिल्ड्रन हॉस्पिटल के ऊपर भी कुछ बम गिराए जाते हैं, जिसमें कुछ बच्चों की मृत्यु हो जाती है। वहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी पुतिन से बैठकर इस बात को अपने डायलॉग में कहते हैं कि ये वॉर का सही समय नहीं है और चीज़ों को इस तरीके से सुलझाया कभी भी नहीं जा सकता। जाहिर सी बात है उस समय पर जेलेंस्की ने भी प्रधानमंत्री मोदी का नाम ना लेते हुए भी उनको क्रिटिसाइज़ किया था, क्योंकि मोदी ने वहां पर पुतिन को गले लगाया था और एक मर्डर को गले लगाने को लेकर जेलेंस्की ने मोदी जी की बुराई करी थी। और उस समय जेलेंस्की की साइड लेते हुए भारत के कई सारे बुद्धिजीवियों ने ये कहना शुरू कर दिया था कि मोदी ने ये क्या कर दिया। अब बात कर लेते हैं कटरू अगस्त की। अब अगस्त में तेईस तारीख को हमने जो कुछ तस्वीरें देखी, उन तस्वीरों को देखकर वाकई में लगा कि भारत वैश्विक मंच के ऊपर कितना बड़ा ओहदा अपना बना चुका है। जहां एक तरफ आज भी हमारे देश में कई सारे लोग ये बोलते हैं कि बाहरी ताकतों को भारत में डेमोक्रेसी को बचाने के लिए इंटरफेयर करने की ज़रूरत है, वहीं भारत इस समय प्रधानमंत्री मोदी की लीडरशिप में यूक्रेन में वॉर को रुकवाने की बातें कर रहा है। दरअसल प्रधानमंत्री मोदी जब यूक्रेन पहुंचे तब ना सिर्फ उन्होंने ज़ेलेंस्की से मुलाकात करी बल्कि वॉर मेमोरियल पे भी गए और वहाँ पर उन्होंने साफ तौर पर सीधे शब्दों में यही कहा कि भारत अपनी पूरी कैपेसिटी में ये चाहता है कि वॉर कैसे भी करके रुकनी चाहिए। प्रधानमंत्री मोदी ने ज़ेलेंस्की के सामने बैठकर ये भी कहा कि मैं जब पुतिन के साथ था तब मैंने उनको भी यही कहा था कि वॉर किसी चीज़ का सॉल्यूशन नहीं है और इंडिया अपनी पूरी की पूरी कैपेसिटी के साथ में कोशिश करेगा कि इस लड़ाई को जैसे भी हो ख़त्म किया जा सके, क्योंकि जंग के मैदानों में कभी भी किसी सवाल का जवाब नहीं मिलता, बल्कि अगर आपको किसी सवाल का वाकई में जवाब ढूंढना है तो आपको डायलॉग्स के थ्रू, बातचीत के थ्रू ही जवाबों को तलाशना पड़ेगा। अब ये जो कुछ पूरी चीज़ चल रही है, इन सब चीज़ों के बीच में आपको इंडिया की foreign policy की तारीफ़ करनी पड़ेगी, जहां आप देखेंगे कि यूएस से लेकर यूके तक सब देशों के जो प्रधान थे वो यूक्रेन गए। यूक्रेन में जाकर उन सभी ने रशिया की बुराई करी, लेकिन रशिया जाने की हिम्मत तो किसी में भी नहीं थी। लेकिन ये भारत के प्रधानमंत्री मोदी ही कर रहे हैं कि वो पहले रशिया भी जाते हैं, उसके बाद यूक्रेन भी जाते हैं और वहाँ पर जाकर, दोनों जगहों पर जाकर लड़ाई को, युद्ध को रोकने की बातें करते हैं। यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी के एक ट्वीट का भी जिक्र करना चाहूँगा, जिस ट्वीट में उन्होंने कहा कि conflict is particularly devastating for young children. जवान बच्चों के लिए जिस प्रकार के कॉन्फ्लिक्ट होते हैं वो हमेशा ही खतरनाक होते हैं, डिवास्टेटिंग होते हैं। मेरा दिल ऐसे परिवारों को, ऐसे परिवारों के बच्चों के लिए वाकई में जाता है, रोता है, जिन्होंने इस जंग में अपनी जान गंवाई है। और मैं प्रार्थना करता हूं कि उन सभी को ताकत मिले इस पूरी दुख की घड़ी को सहने की। दरअसल ये एक जो बच्चों की मृत्यु हुई है इस लड़ाई के दौरान, उसके वॉर मेमोरियल पे जब प्रधानमंत्री मोदी श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए गए थे, वहाँ पर उन्होंने गुड़िया भी रखी थी। उसके बाद उन्होंने ये ट्वीट किया था और उनका जो ये ट्वीट है, ऐसा नहीं है कि वो रशिया से डर के मारे ये ट्वीट नहीं कर सकते थे, पर उन्होंने ये ट्वीट किया, अपनी बात रखी और जाहिर सी बात है अपनी बात रखने में उन्होंने इस बात के ऊपर जोर दिया कि ये जो लड़ाई है, ये लड़ाई किसी के भी भले में काम नहीं करती है। इस लड़ाई को रोकना ही एकमात्र हर चीज़ का सॉल्यूशन होगा। और ये पूरी की पूरी घटना कहीं ना कहीं भारत का वो असली चेहरा भी दिखाती है कि भारत ऐसा नहीं है कि कोई साइड लेकर बैठ गया। अगर भारत बोल रहा है कि नहीं, हम यहाँ पर इस पॉइंट ऑफ टाइम पर आ, चाहते हैं एक सॉल्यूशन निकालना, तो हम वाकई में सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं। सिर्फ ऐसा नहीं है कि बोलने के लिए बोल दिया कि नहीं यार हम सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं, बट ऐसा कुछ ग्राउंड पे काम नहीं हो रहा है। और सबसे बड़ी बात इस दौरे पर निकल कर यह भी आ रही है कि पीएम मोदी से इस तरह के कुछ रिक्वेस्ट भी की जा सकती है कि वो यूक्रेन की पार्लियामेंट को एड्रेस करें। अब देखिए, यूक्रेन की पार्लियामेंट को एड्रेस करना अपने आप में एक बड़ी बात है। 91-92 में यूएसएसआर के गिरने के बाद में यूक्रेन जब से बना है, तब से भारत की तरफ से वहाँ पर कोई भी राष्ट्राध्यक्ष नहीं गया है और इस तरीके से पार्लियामेंट में स्पीच देने की बात तो आई ही नहीं है। तो ऐसे में जब यूक्रेन में खड़े होकर मोदी जी स्पीच देंगे तो जाहिर सी बात है ये एक बहुत बड़ा स्टेप होने वाला है जियोपॉलिटिकल सिनेरियो में। अब आपके जहन में ये सवाल आना चाहिए कि आखिर ऐसा क्यों है।
देखिए, अगर हम लोग यूक्रेन की तरफ से बात करें तो यूक्रेन के लिए ये एक बहुत ही बड़ी पॉलिटिकल विन होगी, उसकी विदेश नीति की जीत होगी, क्योंकि अगर मोदी जी यूक्रेन की पार्लियामेंट में खड़े होकर बात करते हैं तो सबकी निगाहें इस बात पर होंगी कि वो रशिया का नाम लेते हैं कि नहीं लेते हैं। रशिया का अगर वो नाम लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं वो क्रिटिसिज्म की बात तो करेंगे ही करेंगे, और अगर वो क्रिटिसाइज़ करते हैं तो ये चीज़ यूक्रेन के लिए एक विन विन सिचुएशन हो जाएगी। लेकिन इन सबके पहले सबसे बड़ा सवाल तो यही आ जाता है कि क्या पीएम मोदी इस इनविटेशन को स्वीकार भी करेंगे, क्योंकि अगर वो ऐसा करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है सिक्योरिटी के कंसर्न्स तो रहेंगे ही, और इस जगह पर सिक्योरिटी को इंश्योर करने का काम रहेगा नाटो फोर्सेस के पास, जो कि इस समय यूक्रेन की तरफ से लड़ाई करने का नाटक कर रही हैं, लेकिन लड़ तो वही रही हैं। सबसे बड़ी बात, ये जो दिन है, ये जो दिन यूक्रेन का फ्लैग डे भी है, एक तरीके से उनकी आज़ादी का दिन भी माना जाता है। तो ऐसे में ये यूक्रेन के लोगों के लिए एक मोटिवेशन बूस्टर का भी काम करेगा। अब यहाँ पर उन लोगों को सोचना चाहिए जो मोदी जी और भारत सरकार की काबिलियत के ऊपर लगातार सवाल उठाते रहते हैं कि अगर वाकई में भारत की सरकार इतनी ज़्यादा इनकॉम्पिटेंट है तो फिर ये देश जो कि आपस में लड़ रहे हैं, ये फिर भारत की तरफ उम्मीद से क्यों देख रहे हैं कि अगर हो सके तो भारत कोई सॉल्यूशन निकाल दे, हमारे लिए अच्छा होगा। क्योंकि अगर वाकई में भारत में कोई ताकत नहीं होती, वो वाकई में इनकॉम्पिटेंट होते, तो इस तरह की उम्मीद लगाने का तो कोई सेंस ही नहीं था ना। लेकिन भारत में बैठे हुए राजू इन्फ्लुएंसर को ये बात समझ में नहीं आएगी, क्योंकि वो चम्मच पकड़ कर बैठा हुआ है और चमचागिरी से ऊपर वो आ नहीं पा रहा है। और सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर यह है कि यूक्रेन में इन दिनों बहुत सारी बार आपको ऐसा दिखेगा कि वहाँ पर सायरन्स बजते रहते हैं, सायरन्स की वार्निंग आती रहती है, मोबाइल एप्लीकेशंस में आपको पता चल जाता है कि किस एरिया में सबसे ज़्यादा डेंजर है, काफ़ी तरह की अपडेट्स आती रहती हैं और आए दिन ये चीज़ होती रहती है। बट जब से नरेंद्र मोदी जी यूक्रेन में मौजूद हैं तब से रशिया ने भी इस बात को मेक श्योर किया है with due respect to India कि वो किसी प्रकार के ऐसे हमले ना करें। मतलब जो लोग कहते थे वॉर रुकवा दी, भैया वॉर भले ही ना रुकवाई हो, लेकिन उनके पहुंचने से तो लड़ाई हाल फिलहाल के लिए रुकी गई है। अब यहाँ पर एक सिनेरियो ये भी डेवलप होता है कि यूक्रेन का क्या, क्या यूक्रेन वाकई में दूध का धुला हुआ है? देखिए, यूक्रेन ने अभी हाल ही में रशिया के एक शहर के ऊपर हमला किया है जिसमें कई सारे निर्दोष लोग मारे गए हैं। तो जाहिर सी बात है अब रशिया ने भी खुलकर हमले करना शुरू कर दिया है, ड्रोन्स अटैक कर रहा है वो, मिसाइल अटैक कर रहा है वो। तो ऐसे में अब कई सारे सवाल यूक्रेन के ऊपर भी खड़े होने लगे हैं कि अगर वाकई में वो विक्टिम होने की बात कर रहा है तो फिर वो हमले क्यों कर रहा है, और अगर वो हमले कर रहा है तो फिर हम यूक्रेन को आखिर विक्टिम कैसे मान सकते हैं? ये तो एक तरह से लड़ाई बराबरी की चल रही है। अभी एक रिपोर्ट आई थी, उसमें तो न जाने कितने लाख रशियन सोल्जर्स के मारे जाने की बात बताई गई थी। तो जाहिर सी बात है ये वॉर जो है ये सिर्फ और सिर्फ रशिया और यूक्रेन के बीच में नहीं चल रहा है, बल्कि रशिया और उन सब ताकतों के बीच में चल रहा है जो कहीं ना कहीं रशिया को आगे बढ़ते हुए देखना नहीं चाहते। अब ऐसे में एक बहुत ही पतली सी महीन सी कंडीशन जो है क्रिएट हो चुकी है यूक्रेन और रशिया के बीच में कि अगर आपको बताना हुआ कि कौन सही है और कौन गलत है तो आप वाकई में अपना सर खुजाते रह जाओगे। एंड इन सब के बाद में कुर्स्क में तो एक ये अपडेट भी निकल कर रशिया की तरफ से सामने आई कि वहाँ पर जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं उनको भी यूक्रेन टारगेट करने की तैयारी कर रहा है। अब देखिए, रशिया ने इस मामले में जो इंटरनेशनल कमेटी है न्यूक्लियर वेपन्स और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स की, उसको लिख के बता दिया है और वो अलग अलग देशों को भी इस तरह की बातें बताने की तैयारी कर रहा है, क्योंकि जब न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऊपर इस तरह के हमले होते हैं तो वो कभी भी सिर्फ एक देश का कंसर्न नहीं होता। ये फिजन एंड फ्यूजन रिएक्शन होता है जो बढ़ते बढ़ते काफ़ी काफ़ी देशों में फैल सकता है, कई हज़ारों किलोमीटर तक इसके रेडिएशंस फैल सकते हैं और उसके एडवर्स इफेक्ट हो सकते हैं। चेरनोबिल जो हुआ था उसमें भी कुछ ऐसा ही हुआ था। बट यहाँ पर अगर यूक्रेन वाकई में न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को टारगेट कर रहा है तो कहीं ना कहीं वो एक ऐसी सिचुएशन को पैदा कर देगा जहाँ पर कि उसके लिए वापस आना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और भारत का यूक्रेन द्वारा इसीलिए भी इतना बड़ा माइलस्टोन है कि यूक्रेन के पास में कहीं ना कहीं अब ये मौका है कि वो इस लड़ाई को रोकने में वाकई में एक पॉजिटिव कदम उठाए। बाकी देश जहां सिर्फ बातें कर रहे हैं, इंडिया वहां पर काम कर सकता है और यूक्रेन के लिए वाकई में ये एक ऐसा ही मौका है जब वो अपने आप को एक अच्छी सिचुएशन में लाने की एक आखिरी कोशिश कर सकता है। क्या कहना चाहेंगे आप लोग इस बारे में, कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।